नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का current affairs लेक्चर सीरीज में UP APO exam के लिए। 10 लेक्चर मैं आप लोगों को करंट अफेयर के करा चुका हूं इससे पहले, उनके लिंक प्लेलिस्ट करंट अफेयर में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को मिल जाएंगे। ये करंट अफेयर लेक्चर नंबर 11 है जो आप लोगों के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बना रहा हूँ। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जब भी आप लोग एग्जाम देने जाएं प्लीज़ इन 11 जो लेक्चर अब तक मैं रिकॉर्ड कर चुका हूं आप लोगों के लिए, हो सकता है ये और भी आगे मैं आप लोगों को बनाऊं, तो प्लीज़ वन बाई वन करके इनको आप लोग टू एक्स की स्पीड पर या फिर वन पॉइंट फाइव एक्स की स्पीड पर देखकर जरूर जाएं। इससे आप लोगों को काफ़ी नॉलेज मिलेगी और उम्मीद है कि ये आप लोगों के एग्जाम में मदद भी करेंगे। ठीक है, तो चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं फटाफट से और समझते हैं करंट अफेयर में। अब तक हम लोगों ने काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस कर रही हैं पिछले 10 लेक्चरों में, तो आज हम लोग और भी कुछ चीज़ें जो हैं कंप्लीट करेंगे। सबसे पहले आज हम टॉपिक उठा रहे हैं भारत और भारत और बांग्लादेश से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातों को लेकर हम लोग जो हैं चर्चा करने वाले हैं। तो भारत और किसके बीच में? बांग्लादेश। अब क्या-क्या एग्जाम से लेकर क्वेश्चन बन सकते हैं, तो ये आप लोगों को याद रखना है। अब क्योंकि ये करंट अफेयर की क्लास है तो हम करंट अफेयर के तरीके से इसको डिस्कस करेंगे। और प्लीज़ आप लोग यार कमेंट करने में, लाइक करने में कंजूसी क्यों करते हो? यही चीज़ें हमारे लिए मोटिवेशन का काम करती हैं और हमें ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनाने के लिए प्रेरित करते हैं। तो ये चीज़ें आप लोगों के लिए फ्री में है और प्लीज़ कोशिश करिए कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करें, कमेंट्स करें, लाइक करके, और चैनल को जो लोग पहली बार आए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब भी करें। तो भारत और बांग्लादेश के बीच में आप लोगों को कुछ करंट अफेयर की जो चीज़ें हैं वो बता देता हूँ। एक है रूपपुर, आप लोग नोट करेंगे, रूपपुर परमाणु संयंत्र, रूपपुर एटॉमिक जो अपना सेंटर है उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो ये क्या है, ये जो है आप लोग याद रखेंगे, रूपपुर है बांग्लादेश में बनाया जा रहा है। किसकी हेल्प से? भारत की हेल्प से, ये आप लोग याद रखेंगे। और किसके लाइसेंस पर बनाया रहा बना रहा है ये बांग्लादेश? लाइसेंस है रूस का, ये आप लोग याद रखेंगे। तो ये एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आप लोगों के लिए बन सकते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें भारत और बांग्लादेश के बीच में कुछ रेल परियोजनाएं चल रही हैं, कुछ ट्रेनें चलती हैं, तो समझ लेते हैं कौन कौन सी हैं। एक एक याद रखेंगे बंधन, बंधन एक्सप्रेस, एक तो आप लोगों को ये याद रखनी है, दूसरी मैत्री, और तीसरी जो भी हाल ही में चली है मिताली एक्सप्रेस, ये भी आप लोगों को याद रखना है। ठीक है, तो मिताली, मैत्री और बंधन क्या चल रही हैं भाई? एक्सप्रेस चल रही हैं। ठीक है, एक्सप्रेस चल रही हैं किसके बीच में? इंडिया बिटवीन बांग्लादेश। आप लोगों को क्लियर हो गया। आप लोगों से क्वेश्चन आ जाएगा कि निम्न में से कौन सी ट्रेन भारत के किस पड़ोसी देश के साथ चलती हैं, तो तीन ट्रेनें चल रही हैं, याद रखें। हालांकि कुछ ट्रेनें अभी इसमें रोक रखी हैं, वो सिचुएशन है, इंटरनेशनल बॉर्डर है, तो ये कभी-कभी बंद भी हो जाती हैं। अब नेक्स्ट है भारत, देखिएगा इसी के साथ में इसी अभी भारत बांग्लादेश के बारे में और भी बता रहा हूँ, लेकिन मैं आप लोगों को पाकिस्तान के साथ चलने वाली दो ट्रेनें हैं। एक है समझौता एक्सप्रेस, हालांकि अभी बंद पड़ी है ये, समझौता एक्सप्रेस और दूसरी है थार एक्सप्रेस। ये आप लोग याद रखेंगे। किसके किसके बीच में चलती है? भारत और बांग्लादेश के, भारत और पाकिस्तान के बीच में। ये अब बांग्लादेश और पाकिस्तान के जो भारत है इसके बॉर्डर को हम लोग बोलते हैं, आप लोग नोट कर लेंगे, तीन बीघा, तीन बीघा कॉरिडोर, कॉरिडोर इसको बोलते हैं, जीरो लाइन भी बोलते हैं, ये आप लोग याद रखेंगे। और भारत और बांग्लादेश से संबंधित कौन सा, कौन सा संविधान संशोधन है, आप लोगों से एग्जाम में पूछ लेगा कौन सा संविधान संशोधन है। संविधान संशोधन की प्रक्रिया आर्टिकल एक सौ तीन सौ अड़सठ में है कॉन्स्टिट्यूशन के, और कौन सा है तो वो है हंड्रेड, सौवें नंबर का, ये आप लोगों को याद रखना है। अब जब संविधान संशोधन की बात आई गई है तो मैं रिकॉल करा देता हूँ। 101 में जीएसटी था 1 जुलाई 2017, 102 में ओबीसी कमीशन आर्टिकल 338 बी में, 103 में ईडब्ल्यूएस, याद रखेंगे ये इकोनॉमिक वीकर सेक्शन, आर्थिक आधार पर 10% रिजर्वेशन दिया गया था, आप लोगों को याद आ रहा होगा आर्टिकल 15 और 16 में अमेंड किया गया था। और 104 में क्या है, दो बातें हुई, एक तो आर्टिकल 331 और एंग्लो इंडियन का जो प्रोविजन दे रखा है वो समाप्त करा, plus S C S T reservation के लिए 10 साल के लिए एक्सटेंड कर दिया। तो आप लोग यहाँ पर दो बातें इसमें नोट करके लिखेंगे। 105 में क्या है, ये तो बिल्कुल लेटेस्ट है, और इसमें क्या है भैया, इसमें क्या है 105 में सीधा सीधा है कि जो राज्य हैं, यानी भारत के जो राज्य हैं, 28 राज्य हैं, वो अपने मर्जी से ओबीसी लिस्ट प्रिपेयर कर सकेंगे, तैयार कर सकेंगे। तो यहाँ पर लिख देंगे OBC list prepare by state, ये आप लोग तैयार कर सकते हैं। तो ये मैचिंग में आ सकते हैं। हालांकि हम पिछले टॉपिक पे चलते हैं भारत और बांग्लादेश के बीच में। अब देखिएगा बांग्लादेश जो है 1971 से पहले पूर्वी पाकिस्तान के रूप में जाना जाता था, और अब क्योंकि 1971 में भारत ने मदद करी थी इसको आज़ाद करने के लिए, तो यहाँ पर आप लोग नोट कर लेंगे कि 1971 ये याद रखेंगे बांग्लादेश आज़ाद हुआ था पूरी तरीके से, फाइनली बांग्लादेश अस्तित्व में आया था। क्लियर है। अब देखिए अब बांग्लादेश से और चीज़ें आप लोगों को बता देता हूँ। तो बांग्लादेश भारत के अगर हम देखें तो ये वाला पॉइंट है, ये जो पॉइंट है ना, ये यहाँ पर बांग्लादेश है भारत के, ये वाला बांग्लादेश है ये। तो बांग्लादेश में इधर से गंगा आती है, ये गंगा, ठीक है, और ये इधर से आती है भारत के क्या आसाम से ब्रह्मपुत्र, आप लोगों को पता ही होगा। तो गंगा को ब्रह्मपुत्र यहाँ पर क्या बोलते हैं, पद्मा नदी बोलते हैं, ये याद रखेंगे। और इसको बोलते हैं जमुना, जमुना, ठीक है। और जब ये दोनों मिल जाती हैं आपस में तो इसको बोलते हैं मेघना। ये कॉन्सेप्ट भी कई बार एग्जाम में आता है, तो इसको आप लोग याद रख लेना कि गंगा को पद्मा, ब्रह्मपुत्र को जमुना, और जमुना और पद्मा जब आपस में मिली तो क्या हुआ, मेघना। ये आप लोग याद रखेंगे। क्लियर है।
बांग्लादेश से जुड़ी और चीज़ें आपको बता देते हैं। यहाँ के प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना और राजधानी क्या है? ढाका। ये आप लोग याद रखेंगे। और ढाका से मुझे याद आया, इसको आप लोग नोट कर लेंगे, 1906 की बात है, आफ्टर बंगाल विभाजन, बंगाल पार्टीशन, तो क्या हुआ था? मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी। किसकी भैया? मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? 1906 में। किसने करी थी? सलीम उल्लाह खां और आगा खां ने की थी। तो ये था कुछ बांग्लादेश और भारत से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण बातें जो आप लोगों को याद रखनी है। आगे बढ़ते हैं, अगर आगे हम बात करें, देखिएगा एक है, नेक्स्ट लिख लेंगे आप लोग, नेक्स्ट है श्री संत तुकाराम मंदिर, तो इसका भी उद्घाटन कराएं। ये कहाँ पर है पूछ लेगा, श्री संत तुकाराम, तुकाराम मंदिर या टेम्पल, तो ये कहाँ पर है? पुणे में, याद कर लेंगे आप लोग। कहाँ पर है? पुणे में। इसका उद्घाटन किसने करा है? मोदी जी ने। अब मुझे मंदिर से याद आया तो आप लोग याद रखेंगे, एक है रामेश्वरम मंदिर, तो ये है तमिलनाडु में। कोणार्क मंदिर कहाँ पर है? उड़ीसा में। क्लियर है, ये याद रखेंगे आप लोग। और दूसरा आप लोग याद रखेंगे, क्योंकि ये टेम्पल आप लोगों से हर बार पूछे जाते हैं, तो प्लीज़ आप लोग याद रखेंगे इन टेम्पल्स को। अमरनाथ मंदिर कहाँ पर है? अमरनाथ जम्मू कश्मीर में। केदारनाथ बद्रीनाथ कहाँ पर है? ये आपके उत्तराखंड में। क्लियर है। अब देखिएगा, अगर हम बात करें नेक्स्ट है, नेक्स्ट अगर हमारा एक ऑर्गेनाइजेशन है जो आप लोगों को एग्जाम में इंपॉर्टेंट है, वो है ओपेक। ओपेक ये याद रखेंगे आप लोग। तो ओपेक की फुल फॉर्म है organisation of petroleum export countries, ये याद रखेंगे, एक्सपोर्टिंग कंट्रीज यानी ऐसे देशों का समूह जो तेल का निर्यात करता है, बेचता है, एक्सपोर्ट करता है। तो उनका हेडक्वार्टर बनाया था 1960 में, याद रखेंगे इसकी स्थापना हुई थी बगदाद में। कहाँ पर? बगदाद, आप लोग याद रखेंगे। और बगदाद किसका शहर है? इराक का। किसका शहर है? इराक का, याद रखेंगे। लेकिन इसका हेडक्वार्टर बाद में कहाँ बनाया गया? हेडक्वार्टर तो वो बनाया गया वियना ऑस्ट्रिया में, याद रखेंगे आप लोग। कहाँ पर बनाया गया भैया? वियना ऑस्ट्रिया में। और इसमें जो टोटल मेंबर हैं वो हैं थर्टीन, तेरह सदस्य हैं इसमें, ठीक है। इसी के तर्ज पर एक आप लोगों को नाटो बता दे रहा हूँ। नाटो, तो NATO North Atlantic Treaty Organization 1948 में स्थापना हुई थी, याद रखेंगे। और सदस्य हैं 30, ये याद रखेंगे। नाटो का हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स, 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 ये आप लोग याद रखेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद है आप लोगों को कुछ ऑर्गेनाइजेशन बता दे रहा हूँ, वो है जी सेवन। जी सेवन इसकी सबमिट ये 1975 में बना और 2022 की सबमिट कहाँ हुई? ब्रुसेल्स, ब्रुसेल्स की, वो सॉरी जी सेवन की ये हुई है जर्मनी में, याद रखेंगे। 2023 की कहाँ पर होगी भाई? 2023 की जापान में होगी। जापान की राजधानी टोक्यो है, जर्मनी की बर्लिन है। और आप लोग चाहो तो जी ट्वेंटी लिख सकते हैं। तो जी ट्वेंटी दो हज़ार बाईस कहाँ हो रहा है? बाली, इंडोनेशिया।
ठीक है, और 2023 कहाँ पर हो रहा है? भारत, न्यू दिल्ली, याद रख लेंगे ये सब चीज़ें। ब्रिक्स कहाँ पर हो रहा है? ब्रिक्स हो चुका है कंप्लीट, तो ब्रिक्स ये हुआ है 2022 वाला, ये वर्चुअली हुआ है, चीन में हुआ है, याद रखेंगे। और अब जो होगा 2023 में वो कहाँ पर होगा? साउथ अफ्रीका में होगा। क्लियर है? ये इस तरह के कॉन्सेप्ट आप लोग तैयार कर लेना। अभी बिम्सटेक की पांचवी बैठक हुई है, बिम्स्टेक, ठीक है, तो बिम्स्टेक ये पांचवी बैठक कहाँ पर हुई है? श्रीलंका में। श्रीलंका में भारत ने इसमें पार्टिसिपेट किया था, वर्चुअली हुआ था, याद रखेंगे आप लोग। अब देखिएगा जी सेवन में सात देश हैं, सेवन देश हैं, याद रखेंगे। उनके नाम मैं बता दे रहा हूँ, रूस इसमें नहीं है, 2014 में बाहर हो गया। तो Canada, USA, France, Italy, Germany और ब्रिटेन और जापान, सात देश हैं इसमें, याद रखेंगे। भारत को एज ए गेस्ट बुलाया गया था, आमंत्रित किया गया था। किसको भैया? भारत को। ये आप लोगों को याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ये चीज़ें मैंने बता दी हैं आप लोगों को और कई बार बता रहा हूँ। एक है SAFF under 18 world cup, football world cup, SAFF under football world cup eight under 18 याद रखेंगे, अंडर 18 है ये। तो ये हुआ है जमशेदपुर में। कहाँ पर? जमशेद, जमशेदपुर झारखंड में। जमशेदपुर को क्या कहते हैं? आयरन सिटी, आयरन सिटी इसको कहते हैं। और एक है सैयद, सैयद मुश्ताक, सैयद सॉरी सैयद मुश्ताक, सैयद मुश्ताक बैडमिंटन, बैडमिंटन चैंपियनशिप, तो ये लखनऊ में हुई भाई। कहाँ पर हुई? लखनऊ में। कौन, किसने जीती? पीवी संधू ने। पीवी संधू याद कर लेंगे, इसको नोट कर लेंगे। और ये वही पीवी संधू हैं जिन्होंने ओलंपिक्स में ब्रॉन्ज मेडल जीता है, ये भी आप लोग याद रखेंगे। यहाँ से एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए बन सकते हैं। ICC, ICC world cup, world cup 2023 ये कहाँ पर होगा? भारत में होगा, इंडिया में होगा। लेकिन अभी नोट कर लेंगे, ICC cricket T twenty women's world cup, T twenty women, women's cricket world cup हुआ है अभी, क्रिकेट वर्ल्ड कप ये 2022 में। तो इसमें याद रखेंगे कहाँ पर हुआ था? न्यूजीलैंड में हुआ है, न्यूजीलैंड। और जीता विनर कौन है इसमें? विनर कौन है? ऑस्ट्रेलिया। और किसको हराया? इंग्लैंड को हराया। क्लियर है? एक एक चीज़ क्लियर करते जाना आप लोग, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अब आप लोगों को बता देता हूँ कुछ नए देश जुड़े हैं अभी यूएनएससी में। तो यूएनएससी याद रखेंगे, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल होती है, वेरी वेरी मोस्ट है। इसमें टोटल 15 मेंबर होते हैं, 15 में 5 तो स्थायी हैं और 10 क्या होते हैं, प्रत्येक 10 साल 2 वर्ष बाद रिटायर हो जाते हैं। तो ये 5 कौन से हैं आपको बताने की जरूरत है नहीं। यूएसए, रूस, चीन, फ्रांस और ब्रिटेन पांच परमानेंट मेंबर है जिनके पास वीटो पर। अब दस में अभी भारत भी है, अभी दो साल के लिए, लेकिन अभी हाल ही में पांच नए बने हैं, कब से कब तक के लिए, तो नोट कर लेंगे 2023 से 2024 के लिए, इन दो सालों के लिए पांच नए मेंबरों का कार्यकाल चुनावी तौर चुन के उन्हें बनाया गया। तो पांच मेंबरों के नाम लिख लेंगे आप लोग, जापान, जापान नोट करेंगे, Malta, Japan, Malta, Mozambique, Mozambique note कर लेंगे, और मोजाम्बिक के बाद है स्विट्जरलैंड, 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 और फिर है इक्वाडोर, ठीक है, इक्वाडोर। तो पांच देशों को यूएनएससी में मेंबरशिप मिली है 2023-2024 के लिए। ये आप लोग याद रखेंगे भैया एग्जाम के लिए, क्लियर है। फ्रांस के राष्ट्रपति कौन है? इमैनुअल मैक्रों, जो दूसरी टर्म्स के लिए बने हैं, क्लियर है। यूएसए के प्रेसिडेंट कौन है? जो बाइडन, जो 46 नंबर के हैं, और 49 नंबर की कौन है? Kamala Harris, first women president of USA. ये आप लोग याद रखेंगे। एक है नोट करके लिखेंगे, खेलो इंडिया यूथ गेम्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो 2021 के, हालांकि 2022 में हुए, तो ये पंचकुला नोट कर लेंगे हरियाणा, और 2022 के नोट कर लेंगे कहाँ पर? भोपाल। ये भी आप लोग याद कर लेना, गड़बड़ मत कर लेना एक भी चीज़, क्लियर है। एग्जाम में आएंगे। अमरी यू श्रीलंका में अभी क्या हुआ, आपातकाल आया, और श्रीलंका में एक चीज़ याद रख लेना, एक बंदरगाह है हवनटोटा, तो ये कौन बनवा रहा है? चीन के द्वारा, क्लियर है। एक है सिलवासे पोर्ट, ये म्यांमार में बना रहा है भारत। एक नोट करेंगे ग्वादर बंदरगाह, तो ग्वादर है पाकिस्तान में, चीन बना रहा है, बना चुका है। चाबहार भारत बना रहा है ईरान में। ये आप लोग ऐसे ऐसे नोट कर लेंगे, इनको लिख लेंगे। और दो चीज़ें और बता रहा हूँ आपको। एक है, अगर हम बात करें Uber cup, Uber cup, Uber cup लिख सकते हैं आप लोग। एक है थॉमस कप, थॉमस कप। तो ये दोनों ही कहाँ हुए? थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक में हुए। एक तो ये याद रखना है, थाईलैंड की राजधानी कहाँ? बैंकॉक। अब इसमें विजेता, इसमें विजेता है वो है दक्षिण कोरिया, याद रखें उबर में। थॉमस में कौन है? भारत, याद रखेंगे। तो अब मेन बात है कि फिर किसने किसको हराया भाई, किसने किसको हराया? तो इसमें चीन हारा, ये जीता, ये हारा, और भारत ने इंडोनेशिया को हराया, इंडोनेशिया को हराया, ये याद रखें। थॉमस कप में केवल मेल पार्टिसिपेट करते हैं और उबर कप में केवल फीमेल पार्टिसिपेट करती हैं, ये आप लोग याद रख लेना। और दोनों ही किससे रिलेटेड हैं? बैडमिंटन से, बैडमिंटन टूर्नामेंट हैं दोनों के दोनों, ठीक है। क्लियर है सभी को, समझ में आ रहा है भैया?
World investment report, world investment report 2022 में अगर इंडेक्स की बात करें तो भारत सेवन पोजीशन पर है इन्वेस्टमेंट कम करने के मामले में। पहले नंबर पर है यूएसए, दूसरे पर है अपना चीन और तीसरे पर है हांगकांग। ये भी आप लोग चाहो तो नोट कर लेंगे। समझ में आ रहा है? कुछ दिवस रिकॉल करा दे रहा हूँ जल्दी जल्दी। पाँच जून को पर्यावरण दिवस नोट कर लेंगे। चौदह जून को ब्लड डोनर डे, इक्कीस जून को योगा दिवस। और योगा दिवस की थीम क्या है? योगा दिवस योगा फॉर ह्यूमैनिटी, आप लोग नोट कर लेंगे इसको। क्लियर है? बारह जनवरी को क्या होता है? यूथ डे। और पच्चीस जनवरी को दो दिवस याद रखेंगे, एक वोटर्स डे और दूसरा क्या है? वोटर्स डे के साथ टूरिज्म डे, पर्यटन दिवस। ठीक है, तो कह रहा आप लोगों को, आ, मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये लेक्चर सीरीज़ पसंद आई होगी और आप लोग अदर कोर्स क्वेरी कर सकते हैं इस नंबर पर, हमारे लाइव क्लासेस या बैच ज्वाइन कर सकते हैं target for IQ पर। उम्मीद है कि आप लोगों को आ, ये लेक्चर सीरीज़ पसंद आएगी और आपके एग्जाम में भी काफ़ी मदद करेगी। Thank you, जय हिंद।